हाय स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? और आपकी स्टडी अच्छी चल रही होगी। कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करिए, क्वेश्चन रेज करिए, डाउट पूछिए, तो आप देखना चीज़ें जब समझ आनी शुरू हो जाएंगी तो अपने आप ही इंटरेस्टिंग लगने शुरू हो जाएंगी। और आज हम ले रहे हैं chapter 4 moving charges and magnetism. और आज के हमारे टॉपिक्स हैं, चैप्टर स्टार्ट हो रहा है तो introduction, Oersted experiment, Lorentz force, definition of magnetic field from Lorentz force, magnetic force on a current carrying conductor. तो let us start. ये स्टार्ट करना है आज हमारा मैग्नेटिज्म शुरू हो रहा है। हमारी यूनिट थर्ड है magnetic effect of currents and magnetism. तो ये हमेशा ही एक मैटर रहा है स्टूडेंट्स स्टडी का। साइंटिस्ट ये स्टडी करते हैं कि कैसे एक चार्ज पार्टिकल पे इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स प्रोड्यूस करता है और ऐसे मैग्नेटिक फील्ड कैसे फोर्स प्रोड्यूस करता है, magnetic force on some substances और ऑन मैग्नेट्स। तो ये स्टडी का हमेशा ही रहा है। और पहले से ये माना जाता था कि ये दोनों जो फिजिक्स हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक फील्ड की और मैग्नेटिक फील्ड की, क्या ये दोनों सेपरेट हैं या दोनों इंटर रिलेटेड हैं? तो पहले स्टार्टिंग में 2000 ईयर से स्टडी चल रही है इस तरह की, और इलेक्ट्रिक जो करंट इलेक्ट्रिसिटी थी इसे अलग माना जाता था इस थ्योरी को, और मैग्नेटिज्म को अलग। लेकिन एक एक्सपेरिमेंट एक्सीडेंटली हो गया और उसे Oersted Experiment कहते हैं, और इस एक्सपेरिमेंट ने एक रिवॉल्यूशन ला दिया इन दोनों थ्योरीज को आ, के फील्ड में, और इनको इंटर रिलेटेड कैसे बताया ये हम देख सकते हैं। तो Oersted Experiment में क्या हुआ कि Danish physicist Oersted, H C Oersted, एक एक्सपेरिमेंट डेमोन्स्ट्रेट कर रहे थे एक लेक्चर अपनी क्लास में, और बाई चांस उन्होंने देखा करंट कैरिंग वायर के पास एक मैग्नेटिक निडल रखी थी बाई चांस। तो उन्होंने देखा जब करंट कैरिंग वायर में हम करंट फ्लो कराते हैं तो मैग्नेटिक निडल में डिफ्लेक्शन आता है, यानी कि एक current in a wire caused a deflection in a nearby magnetic compass needle. और जो डिफ्लेक्शन था, the deflection increases on increasing the current और bringing the needle closer to the wire. तो फिर Oersted ने कंक्लूड किया इस एक्सपेरिमेंट से, Oersted concluded concluded that moving charges or currents produced a magnetic field in the surrounding space, in the surrounding space. तो ये वो एक्सपेरिमेंट था जिसने एक रिवॉल्यूशन लाया फिजिक्स के फील्ड में, क्योंकि जो थ्योरी दोनों करंट इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म बिल्कुल सेपरेट थी, इनका यूनिफिकेशन हुआ और आज हम पढ़ते हैं दोनों को मिला के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी। और आज हम कहते हैं कि दोनों जो एस्पेक्ट हैं फिजिक्स के ये इंटर रिलेटेड हैं, इनसेपरेबल हैं। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी हम पढ़ते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे ये जो इन मैग्नेट का यूज तो आप हर जगह देखते हो, कभी आप कोई नोट चिपकाना हो आपको आपके फ्रिज के डोर पे, तो एक मैग्नेट के हेल्प से आप उसको पेस्ट कर देते हैं, लगा देते हैं। और ऐसे ही आपने कभी मैग्नेट हाथ में लेके देखी हो तो आप मैग्नेट को किसी आयरन के ऑब्जेक्ट से, बच्चे आप जब भी बच्चे रहे होंगे आप खेले होंगे, तो मैग्नेट को हमने देखा है, इलेक्ट्रिसिटी हमारे आसपास है, लेकिन हम कहते हैं कि ये दोनों इंटर रिलेटेड हैं। और ओएस्टेड के एक्सपेरिमेंट ने तो कहा कि करंट कैरिंग वायर भी अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और इसका यूजेज कहाँ है, मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म हम कहाँ पढ़ते हैं? तो जो हमें हम रिकॉर्डिंग म्यूजिक या images on audio top, audio tape और वीडियो टेप पे जो होता है मैग्नेटिक इसमें फेनोमिना आता है, आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे। आजकल हम डिजिटल टेक्नोलॉजी ने लार्जली रिप्लेस किया है मैग्नेटिक रिकॉर्डिंग को, लेकिन फिर भी इस इंडस्ट्री में डिपेंड्स ऑन मैग्नेट्स, जैसे आप कह सकते हो CD player, DVD player and computer hard drives. Magnet also drive the speaker cones in headphones, TV, computer and telephones. तो ये सारी जो हम चीजें पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में हम पढ़ेंगे। अगर आपसे कोई कहे व्हाट इज मैग्नेटिज्म, तो it refers to the physical phenomena arising from the force caused by magnet. और आपको कहे electromagnetic, it refers to the physical phenomena which is defined in terms of electromagnetic forces, which includes both electricity and magnetism. तो मैग्नेटिज्म हम पहले पढ़ते थे, तो मैंने अभी आपको बताया आप it refers to the physical phenomena arising from the forces caused by magnet. और फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म आज हम पढ़ते हैं।
तो it refers to physical phenomena which is defined in terms of electromagnetic forces which include both electricity and magnetism. तो ये देखिए आप, ये एक्सपेरिमेंट होना था और ये दोनों थ्योरी को इंटर रिलेट होना था। और आपको यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग सा एक रिलेशन देखो, देखने को मिला है और यही ब्यूटी है फिजिक्स की। तो नेक्स्ट थोड़ा हम बढ़ते हैं आगे। तो फिर आपसे कोई कह सकते हैं कि जैसे हमने ग्रेविटेशनल फील्ड पढ़ा, इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ा, तो ऐसे ही मैग्नेटिक फील्ड होता है। मैग्नेटिक फील्ड, तो क्या कॉन्सेप्ट है मैग्नेटिक फील्ड की? तो the space around a magnet और current carrying conductor within which its magnetic influence can be experienced is called magnetic field. Its magnetic influence can be experienced, you can say, by magnetic needle or magnetic substances. तो किसी भी मैग्नेट या करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड वो स्पेस जिनमें इनका मैग्नेटिक इफेक्ट एक्सपीरियंस किया जाता है किसी मैग्नेटिक नीडल के द्वारा या किसी मैग्नेटिक सब्सटेंस के द्वारा, उसे हम मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। तो जैसे कॉन्सेप्ट आपने ग्रेविटेशनल फील्ड की पढ़ी थी और इलेक्ट्रिक फील्ड की पढ़ी थी, ऐसे ही आप मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं। और फिर हम करते हैं सोर्सेज एंड मैग्नेटिक फील्ड, यानी कि principle of superposition. The net magnetic field due to several sources is vector sum of magnetic field of each individual source. It means किसी भी प्लेस पे मैग्नेटिक फील्ड, वहां पे जितने भी सोर्सेज हैं उन सब की वजह से मैग्नेटिक फील्ड के वेक्टर सम के बराबर होगा, क्योंकि स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, हम आगे स्टडी करेंगे। तो इस तरह से ये वेक्टर सम के बराबर होगा नेट मैग्नेटिक फील्ड किसी भी स्पेस में, जितने भी वहां सोर्सेज हैं उन सब की वजह से मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ होगी उसके वेक्टर सम के बराबर नेट मैग्नेटिक फील्ड होगा। सिंपल। नेट ये Lorentz Force क्या होता है, तो हम स्टडी करेंगे व्हाट इज तो when a charged particle having charge Q moves in a region where both electric field E and magnetic field B exist, it experiences a net force called Lorentz force. तो Lorentz force particle पे लगेगा अगर वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, एक ऐसा रीजन है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी एग्जिस्ट कर रहा है और मैग्नेटिक फील्ड भी कर रहा है, तो फिर चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगेगा, force on charge particle due to electric field E plus force on charge due to magnetic field B। तो चार्ज पार्टिकल एक ऐसे रीजन में मूव कर रहा है जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड भी एग्जिस्ट कर रहा है और मैग्नेटिक फील्ड भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो नेट फोर्स पार्टिकल पे जो अप्लाई होता है उसे हम Lorentz Force कहते हैं, and that will be given by the electric force on the particle plus the magnetic force on the particle. Magnetic force को हम एफ बी से दिखाएंगे। और इलेक्ट्रिक फोर्स के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं कि अगर Q charge E electric field में मूव कर रहा है या रेस्ट में है या मूव कर रहा है, उस पर Q E force लगता है। लेकिन मैग्नेटिक फोर्स की बात हम करेंगे कि चार्ज पार्टिकल अगर v velocity से B magnetic field में मूव कर रहा है तो उस पर फोर्स लगता है Q V cross B। तो ये होगा आपका मैग्नेटिक फोर्स, ये होगा इलेक्ट्रिक फोर्स। इन दोनों के सम के बराबर जो फोर्स लगेगा उसे हम कहते हैं Lorentz force applied on the particle. तो सिंपल है, तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड भी एग्जिस्ट कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड भी एग्जिस्ट कर रहा है किसी रीजन में, और चार्ज पार्टिकल वहां से मूव कर रहा है, तो उस पर दोनों फोर्स लगेंगे और नेट फोर्स Lorentz Force जिसे हम कहेंगे वो इन दोनों इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फोर्सेज के वेक्टर सम के बराबर होगा। सिंपल। अब हम बात करेंगे मैग, खाली मैग्नेटिक Lorentz Force की बात करेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रिक फोर्स तो हम क्यू ई के बारे में स्टडी कर चुके हैं इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में और इलेक्ट्रिसिटी में। अब यहां बात करेंगे हम मैग्नेटिक Lorentz Force की। अब ये क्या होता है मैग्नेटिक Lorentz Force? तो it is applied on charge moving with velocity v making angle theta with B। तो अगर एक चार्ज पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है Q charge particle v velocity से, और किसी मैग्नेटिक फील्ड में ये एंटर करेगा, मान लीजिए यहाँ पे कोई मैग्नेटिक फील्ड है B, तो इस पे एक फोर्स लगता है, जो हम ऊपर भी बात की थी अभी मैग्नेटिक फोर्स की, and this magnetic Lorentz force is given by Q V cross B। V velocity particle की, B magnetic field की स्ट्रेंथ। और अगर हम बात करें in magnitude, in magnitude तो फिर ये फोर्स होगा F V is equal to Q V B sine theta, simple. और अगर कोई कहे कि इसकी डायरेक्शन क्या होगी, तो आपने देखा यहाँ पे एफ बी जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है चार्ज पार्टिकल पे, वो क्रॉस प्रोडक्ट के हिसाब से है यहाँ पे, क्योंकि आपने पढ़ा है कि अगर हम दो वेक्टर ए और बी को क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं वो सी के बराबर आते हैं, तो जो सी की डायरेक्शन होती है, सी का मैग्नीट्यूड तो ए बी साइन थीटा हो गया, लेकिन सी की डायरेक्शन ए और बी दोनों के प्लेन के परपेंडिकुलर होते हैं। तो हम यहाँ पे मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन को भी आगे थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे कि, अ, अ, जो क्रॉस प्रोडक्ट के हिसाब से ही हम इसकी डायरेक्शन को पता करेंगे। क्लियर है? तो the direction of F B, direction of F B is perpendicular to the plane containing V and B, vector V and B, or you can say, uh, perpendicular to the V also and B also. तो जो FB होगा, आप ध्यान से देखना, FB will be perpendicular to V and also FB will be perpendicular to B. तो जो मैग्नेटिक फोर्स होगा वो V के भी परपेंडिकुलर होगा और B के भी परपेंडिकुलर होगा। ये क्रॉस प्रोडक्ट के हिसाब से हम पहले से ही जानते हैं। क्लियर है? अब थोड़ा सा हम इसके स्पेशल केसेस देखें। तो हमने पढ़ा Lorentz Force किसी भी पार्टिकल पे एफ वी होता है अगर क्यू चार्ज वी वेलोसिटी से बी मैग्नेटिक फील्ड में मैग्नेटिक फील्ड से थीटा एंगल बनाते हुए एंटर करता है तो उस पर फोर्स लगता है Q V B sine theta. तो ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है, मान लीजिए ये इसकी डायरेक्शन है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, और क्यू चार्ज यहां से एंटर करेगा इसमें वी वेलोसिटी से, मान लीजिए थीटा एंगल बनाते हुए मैग्नेटिक फील्ड से, तो इस पे ये फोर्स लगेगा Q V B sine theta. तो फिर इसके स्पेशल केसेज हम देख सकते हैं, if theta is equal to zero degree और 180 डिग्री, तो ध्यान से देखना कितना इंटरेस्टिंग रिजल्ट आता है, F B will be zero. तो मैग्नेटिक फोर्स पार्टिकल एक्सपीरियंस ही नहीं करेगा अगर वो मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल मूव कर रहे हैं या एंटी पैरेलल मूव कर रहे हैं। तो वेरी इंटरेस्टिंग, चार्ज पार्टिकल पे मैग्नेटिक फोर्स तभी लगेगा जब वो मैग्नेटिक फील्ड से कोई एंगल जीरो या 180 से अलग कोई एंगल बनाते हुए मूव कर रहा है, तभी मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। आप एक्सप्रेशन देखिए रिजल्ट में क्लियर है। और तो इसका मतलब चार्ज पार्टिकल पे Q move parallel to और anti parallel to the direction of B, then force, magnetic force on the particle will be zero. Very interesting result. और अगर कोई कहे कि V is equal to zero, अगर पार्टिकल मूव ही ना कर रहा हो तब भी एफ बी जीरो। तो देखिए ध्यान से, बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट है। जब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स की तो वो क्यू ई होता है पार्टिकल पे। अब चार्ज पार्टिकल चाहे रेस्ट में हो चाहे मूव कर रहा हो, दोनों कंडीशन में उस पे क्यू ई फोर्स लगेगा। लेकिन मैग्नेटिक फोर्स के केस में ऐसा नहीं है, अगर चार्ज पार्टिकल मूव नहीं करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी उसको कुछ नहीं कहेगा, उसको परेशान ही नहीं करेगा। चार्ज पार्टिकल आराम से बैठा है तो मैग्नेटिक फोर्स उस पर लगेगा ही नहीं, मैग्नेटिक फील्ड उसको परेशान नहीं करेगा। क्लियर सी बात है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो चार्ज पार्टिकल पे तभी मैग्नेटिक फोर्स लगेगा जब वो मूव करेगा मैग्नेटिक फील्ड में, और वो भी जीरो या वन एटी से अलग एंगल बनाते हुए। ये दोनों केस देखिए कितने इंटरेस्टिंग है, आप समझ के देखिए फिजिक्स बड़ी इंटरेस्टिंग है। अब हम बात करेंगे मैग्नेटिक Lorentz Force की डायरेक्शन की। नेक्स्ट, तो direction of magnetic force on charge particle, moving charge particle. तो पहला एक फोर्स है डायरेक्शन ऑफ एफ। मान लीजिए यहां पे चार्ज पार्टिकल v velocity से मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में और थीटा एंगल बनाते हुए मैग्नेटिक फील्ड की मान लीजिए ये डायरेक्शन, ये प्लेन हो गया v cross B, v और b दोनों से बना हुआ। तो ये फोर्स की डायरेक्शन होगी जो चार्ज पार्टिकल पे मैग्नेटिक फोर्स लगेगा। और ये आपने अभी पढ़ा था F B equal to Q V cross B. तो यहां पे इसे रूल को direction of U F B, direction of F B using right handed screw rule हम स्टडी करेंगे। क्या है right handed screw rule? If V and B particle की वेलोसिटी और मैग्नेट यानी कि charge particle are in the is moving in the plane of paper, if V and B are in the plane of paper, plane of paper, and if we imagine a screwdriver in our right hand and if we circled it from V to B, अगर हम एक स्क्रू ड्राइवर को एज्यूम करें राइट हैंड में, राइट हैंड में ध्यान से देखना, ये स्क्रू ड्राइवर है और इसे हम एज्यूम करते हैं राइट हैंड में, keeping perpendicular to both of them, V और B दोनों के परपेंडिकुलर रखते हुए, then the movement of tip of the screwdriver will show the direction of FB as shown in figure A. तो यहां पे अगर हम V से B की तरफ को स्क्रू को अपने राइट हैंड में लेके मूव कराते हैं, इमेजिन करके देखिए, आप V से B की तरफ को अगर मूव कराओगे अपने स्क्रू ड्राइवर को तो उसकी टिप किधर जाएगी? आप इसको V से B की तरफ को मूव कराएंगे, इस प्लेन में देखिए V से B की तरफ इस एंगल के डायरेक्शन में, तो इसकी टिप चलेगी ऊपर की डायरेक्शन में, इमेजिन करिए, तो यही एफ बी की डायरेक्शन होगी क्योंकि आपने इसे V से B की डायरेक्शन में घुमाया है।
क्लियर है? तो देखना ध्यान से, बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये रूल इस तरह से आपको डायरेक्शन बताता है मैग्नेटिक फोर्स की on moving charge in a magnetic field. अब है दूसरा फोर्स, एक रूल है डायरेक्शन ऑफ एफ बी बताने के लिए, ये वो भी आपको डायरेक्शन ऑफ एफ बी बताएगा using right hand thumb rule. तो थंब रूल क्या है? तो if V and B are in the plane of paper, plane of paper and we adjust our right hand in such a way that our fingers encircles from V to B. अगर हम अपनी राइट हैंड की फिंगर्स को घुमाएं V से B के डायरेक्शन में, then thumb will show the direction of FB as shown in figure B. तो ये देखिए राइट हैंड में रूल आप ध्यान से देखिए, V से B की डायरेक्शन में अगर आप राइट हैंड की फिंगर्स को एनसर्कल करते हैं थंब को परपेंडिकुलर रखते हुए V से B के डायरेक्शन में, फिगर देखिए कितनी क्लियर है, तो आपको जो थंब है वो direction of magnetic force on the charge particle बताएगा। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बड़ा इंटरेस्टिंग है, समझ आने वाली चीज है। इनको दोबारा आप वीडियो देखना, बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर आप पढ़ रहे हैं। अब हम बात करेंगे definition of magnetic field from Lorentz force. तो स्टूडेंट्स अभी हमने पढ़ा कि अगर Q charge V velocity से B magnetic field में मूव कर रहा है थीटा एंगल बनाते हुए, तो उस पर एक फोर्स लगता है F B Q V B sine theta. Clear पढ़ा था। तो यहीं से अगर मैं इसी रिलेशन को लिखता हूं B is equal to F B upon Q V sine theta, और अगर हम यहाँ पे यानी कि Q यहाँ पे चार्ज है, particle moving with velocity v in magnetic field B making angle theta with the direction of B। तो अगर यहाँ पे हम Q को वन कुलाम ले लें, V को वन मीटर पर सेकेंड ले लें और थीटा को अगर हम 90 डिग्री रखें, then B is equal to क्या कहोगे आप, एफ बी। तो यहां से हम मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ के डेफिनेशन निकालेंगे। तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे, मैं बोलूंगा सिर्फ आप समझना है बस। तो इसका मतलब therefore strength of magnetic field B at a point may be defined as the magnetic force experienced by unit charge moving with unit velocity at right angle to the magnetic field. तो अगर वन coulomb charge one metre per second से मैग्नेटिक फील्ड से 90 डिग्री एंगल बनाते हुए मूव कर रहा है, तो उस पर जो फोर्स लगेगा वो न्यूमेरिकली मैथमेटिकली मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ के बराबर होगा। तो बड़ा इंटरेस्टिंग है। और यहाँ पे इसी एक्सप्रेशन से आप यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हैं। जब आपको एक्सप्रेशन पता चल गया तो unit of magnetic field, unit of B, तो unit of F newton, unit of Q coulomb, unit of V metre per second, और साइन थीटा तो एक नंबर है। तो आपकी यूनिट हो गई, आपका आ गया ये। और कूलाम पर सेकेंड को आप एम्पियर भी लिख सकते हैं, चार्ज डिवाइड बाई टाइम, तो न्यूटन मीटर एम्पियर, या आप इसको टेस्ला कहते हैं। यूनिट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को ऐसा यूनिट में इसको नाम देते हैं हम टेस्ला। तो 1 tesla is equal to newton per ampere per metre. तो टेस्ला यूनिट होती है मैग्नेटिक फील्ड की ऐसा यूनिट, और कैपिटल टी से हम इसे डिनोट करते हैं। तो T is equal to you can say newton ampere per metre, या 1 tesla is equal to 1 newton per ampere per metre. तो 1 टेस्ला की भी डेफिनेशन आप दे सकते हो। तो आप कह सकते हो कि अगर एक 1 कूलाम चार्ज 1 मीटर पर सेकंड से मैग्नेटिक फील्ड से परपेंडिकुलर मूव कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड में, और उस पर अगर 1 न्यूटन का फोर्स अप्लाई होता है मैग्नेटिक फोर्स, तो इसका मतलब वहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है वो 1 टेस्ला है। बड़ा इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे आपने टेस्ला की डेफिनेशन भी स्टडी कर ली और टेस्ला को टी से डिनोट करते हैं, ये आपने देख लिया। तो वेरी इंटरेस्टिंग। आगे बढ़ते हैं, इसे दोबारा आप देख सकते हो। मैग्नेटिक फील्ड को आपने यहाँ पे डिफाइन किया, मैग्नेटिक फोर्स होने current carrying. So students consider a conductor या conducting rod of uniform cross sectional area A, ये length L, let and length L, let one kind of mobile charge carrier that is electrons, conducting rod है तो इलेक्ट्रॉन्स ही होंगे, आर देयर. इसमें one kind of charge carrier ये मान लीजिए वो इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो मान लीजिए इनकी number density of electrons, number density of electrons in this conductor be N, then total number of electrons, total number of electrons in conducting rod is given as N is equal to, मान लीजिए टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम कैपिटल N से डिनोट कर रहे हैं, N into N A L, N into A into L. N यहाँ पे नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, number of electron per unit volume, A area of cross section of the rod, और L इसका लेंथ, तो ए एल का मतलब वॉल्यूम, तो ये कैपिटल N हो गया। मान लीजिए इसमें I करंट फ्लो कर रही है और ये मैग्नेटिक फील्ड में रखा है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड से थीटा एंगल बनाते हुए, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, ठीक है। तो करंट इससे थीटा एंगल बनाते हुए अगर इसमें मूव कर रही है तो मैग्नेटिक फोर्स कितना लगेगा? जब ये इसमें करंट फ्लो कर रही है तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन्स की वजह से कर रही है और इलेक्ट्रॉन अपोजिट डायरेक्शन में ड्रिफ्ट वेलोसिटी से मूव करते हैं। तो force on one electron, magnetic force on one electron, मान लीजिए हम F1 से डिनोट करेंगे, it will be given by E Q V cross B, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है E और दैट इज माइनस ई, तो इस पे फोर्स लगेगा minus E V cross V D, V का मतलब V D, drift velocity of electron, equation 1 या ए। अब यहाँ पे ये तो एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स हुआ, force on magnetic force on current carrying conductor, conductor, तो यहाँ पे टोटल फोर्स कितना, मैग्नेटिक फोर्स कितना लगेगा इस पे, तो एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स आपने F1 पढ़ा और n नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इसके अंदर, तो total force on the current carrying conductor will be given by n into F1। N की वैल्यू आपने लिखा एन ए एल, इक्वेशन ऊपर हमने लिखा है, ये देखिए ध्यान से, और F1 की वैल्यू है E V D cross B, clear है, और माइनस ई, तो ये इक्वेशन नंबर बी हो गया। तो ये मैग्नेटिक फोर्स लगेगा आपके करंट कैरिंग कंडक्टर पे। हम जानते हैं करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी में एक रिलेशन पढ़ा था ड्रिफ्ट वेलोसिटी में, current in a conductor is equal to A N E V D. और अगर हम इसे थोड़ा वेक्टर फॉर्म में लिखें, करंट एलिमेंट को हम अगर वेक्टर दें आई इंटू एल, एल जो यहाँ हमने I L जो वेक्टर लिया है ये करंट एलिमेंट हम बोल सकते हैं, और इसका मैग्नीट्यूड होगा मल्टीप्लाई या product of the current in the conductor and into, into its length, और डायरेक्शन ऑफ it, direction of current in it, direction of current, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रही है। तो I इंटू एल को अगर मैं, मैं इसमें वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो मैं इसको लिख सकता हूं minus A N E V D को भी फिर हम वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे। क्लियर है। तो यहाँ पे अगर मैं ये इक्वेशन सी ले लूं और from equation B and C, तो we can write from equation B and C, तो we can write the magnetic force on current carrying conductor will be given by I L cross B. I L cross B, ध्यान से देखें, I L vector current element vector into B, तो I L cross B, equation number 1।
और अगर हम यहाँ करें मैग्नीट्यूड की बात, मैग्नीट्यूड यानी कि magnetic force on current carrying conductor is given as I L B sine theta. और आई क्या है यहाँ पे? आई है current in the conductor, L उसकी लेंथ है, बी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है और थीटा एंगल पे करंट फ्लो कर रही है मैग्नेटिक फील्ड से थीटा एंगल बनाते हुए। तो बस जो वहां पे Q E B sine theta था, यहाँ पे आपने पढ़ लिया I L B sine theta. तो समझने वाली बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आई करंट एल लेंथ के कंडक्टर में फ्लो कर रही है और वो बी मैग्नेटिक फील्ड में रखा है तो उस पर फोर्स लगेगा magnetic force I L B sine theta, और इसकी डायरेक्शन भी I L cross B. तो cross product of I L vector into B vector, cross product का जो रूल है राइट हैंड थंब रूल और राइट हैंड स्क्रू रूल लगा के यहाँ पे भी हम मैग्नेटिक फील्ड की मैग्नेटिक फोर्स की डायरेक्शन निकाल सकते हैं करंट कैरिंग कंडक्टर पे। ध्यान से हम इस चीज को पढ़ेंगे, ये बड़ी समझने वाली चीजें हैं। और ये तो यहाँ पे आपका जो कंडक्टर है, मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड के बिल्कुल एक एंगल बनाते हुए रखा है स्ट्रेट कंडक्टर, और अगर आपका कंडक्टर थोड़ा ऐसा हो तो फिर हम इसके हर पोर्शन पे अलग अलग फोर्स निकालेंगे। मान लीजिए डीएल पोर्शन लेके और फिर आप उसको डीएल पोर्शन पे फोर्स निकालेंगे तो वो होगा आपका I DL B sine theta. और नेट फोर्स निकालने के लिए फिर आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा और इंटीग्रेशन ऑफ डीएफ, या आप कह सकते हो आई तो कांस्टेंट है, बी कांस्टेंट है, थीटा बदल रहा है टाइम के साथ, तो आप इसके इंटीग्रेशन के अंदर ले सकते हैं डीएल साइन थीटा। तो इस तरह से करके भी आप, अगर आपका कंडक्टर ये है और इसको ये मैग्नेटिक फील्ड से सेम एंगल ना बना रहा है, इसका अलग अलग पोर्शन अलग अलग एंगल बना रहे हैं, तो फिर हम इस तरीके से नेट फोर्स निकालेंगे। तो सिंपल लैंग्वेज में आप ये समझ सकते हो कि अगर आई करंट एल लेंथ के कंडक्टर में फ्लो कर रही है, ए क्रॉस सेक्शनल एरिया है, बी मैग्नेटिक फील्ड है और उसे थीटा एंगल बनाते हुए कंडक्टर रखा है, तो उस पर फोर्स लगेगा I L cross B vector form में, या उसका मैग्नीट्यूड होगा I L B sine theta. It is very interesting, समझना इसको। नेक्स्ट, आज जो हमने टॉपिक पढ़े हैं उसके बेस पे कुछ न्यूमेरिकल्स, और ये न्यूमेरिकल बोर्ड एग्जाम में आए हैं, बड़ा वन मार्क्स का क्वेश्चन है। A particle of mass m and charge q moving with velocity v enters in the region of a uniform magnetic field at right angle to the direction of its motion. How does its kinetic energy get affected? तो अगर पार्टिकल M मास का है, Q चार्ज है और इस मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है तो उस पर एक फोर्स लगेगा। और आपको पता है फोर्स जो है हमेशा परपेंडिकुलर होता है वेलोसिटी के और मैग्नेटिक फील्ड के भी। तो जो फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर होगा, आप ध्यान रखना बेटा, वो कभी भी वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं करेगा, तो क्योंकि ये force, because F B is always perpendicular to V, therefore FB will not change, will not change the magnitude of V. Magnitude यानी कि पार्टिकल की वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं करेगा, उसकी डायरेक्शन को चेंज करेगा। Therefore kinetic energy of the particles, क्योंकि V में चेंज नहीं होगा, उसके मैग्नीट्यूड में चेंज नहीं होगा, तो kinetic energy of the particles remains unaffected, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसकी kinetic energy one by two M V square अगर पहले थी तो अब भी one by two M V square ही रहेगी। तो इसमें ये पूछा है अफेक्ट होगा या नहीं होगा, तो नहीं होगा अगर पार्टिकल 90 डिग्री पे एंटर कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड से। तो क्वेश्चन है बेटा, बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन है। Two particles A and B of masses m and two m have charges q and 2q respectively. Both these particles moving with velocities v1 and v2 respectively in the same direction, enter the same magnetic field B, acting normally to their direction of motion. अच्छा, यहाँ, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है इनकी डायरेक्शन के परपेंडिकुलर है, यानी कि पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं, एंटर करते हैं मैग्नेटिक फील्ड में और ये परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं। पहला particle Q mass M, Q charge M mass और we one इसकी वेलोसिटी, और दूसरा पार्टिकल यहाँ से एंटर करता है, मान लीजिए इस रीजन से, यहाँ से इस पॉइंट से, और इसकी टू क्यू चार्ज हो गया, टू एम मास हो गया और we to इसकी वेलोसिटी। ये गिवन है क्वेश्चन में, तो डायग्राम हमने बना लिया। और acting normally to their direction of motion, magnetic field normally move कर रहा है। If the two forces F A and F B acting on them are in the ratio one ratio two, find the ratio of their velocity. तो गिवन जो दिया है वो आप नोट कर लीजिए। पहले पार्टिकल का मास m, दूसरे का टू एम, पहले पे चार्ज q, दूसरे पे टू क्यू, पहले की वेलोसिटी we one, दूसरे की we to, और दोनों फोर्स का रेशियो वन रेशियो टू, और आपको निकालना है वी वन रेशियो V, V, V one ratio V two. तो आप देखिए यहाँ पे क्या करिए, तो आपको पता है फोर्स पहले पार्टिकल पे डिवाइड बाई दूसरे पार्टिकल पे, तो ये बराबर होगा Q one V one B sine ninety है दोनों केस में, अभी थीटा लिख लेते हैं, Q two V two B sine theta. और यहाँ पे क्यू वन का मतलब क्यू है, वी वन का मतलब तो वी वन ही है, और बी मैग्नेटिक फील्ड भी हम बी से ही दिखा रहे हैं, साइन 90। और ये हो गया क्यू टू का मतलब हो गया टू क्यू, और टू क्यू मल्टीप्लाई बाय जो वेलोसिटी है वी टू, और मैग्नेटिक फील्ड तो बी है और साइन 90, मैग्नेटिक फील्ड सेम है। तो आप जब इसको करोगे तो ये आपका V one upon two V two और F A upon F B दिया है ratio one ratio two, that is V one upon two V two. तो यहाँ से V one upon V two आपका हो गया two upon two, that is one upon one. तो अगर रेशियो में लिखो तो V one ratio V two is equal to one ratio two, तो नहीं वन रेशियो वन सॉरी, तो दोनों वेलोसिटी का रेशियो वन रेशियो वन होगा। वेरी इंपॉर्टेंट, और ये बोर्ड एग्जाम में आया, ध्यान से करना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन करोगे। Next question, okay the question is, ये भी बोर्ड एग्जाम का क्वेश्चन है। Straight wire of mass 200 gram and length 1.5 meter carries a current of 2 ampere. It is suspended in mid-air by a uniform horizontal magnetic field B. What is the magnitude of the magnetic field? तो यहाँ पे वायर सस्पेंड किया हुआ है, इस पे इतना मैग्नेटिक फोर्स लगा है कि इसके वेट को बैलेंस कर रहा है। क्लियर है? तो ये गिवन है एक तरह से, फोर्स जो इस पे ऊपर लगा हुआ है मैग्नेटिक फोर्स, वो इसके वेट को बैलेंस कर रहा है, ये भी एक तरह से गिवन है इसमें, अगर हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करते हैं। क्लियर है? तो ये भी गिवन है। और ये आप मास दिया है 200 ग्राम और लेंथ है 1.5 मीटर, करंट है इसके अंदर 2 एम्पियर। तो आपको इसको पहले तो ऐसा यूनिट में चेंज करना है जो गिवन है, और अब आपने थोड़ा डायग्राम बना लिया तो इसका मतलब इस पे एक फोर्स लग रहा है एफ बी मैग्नेटिक फोर्स जो इसके वेट को बैलेंस कर रहा है। क्लियर है? तो जब वेट को बैलेंस कर रहा है तो आपको मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो कर दीजिए एग्जीक्यूट। करना क्या हमें मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, तो एग्जीक्यूशन, तो एग्जीक्यूशन देखिए, इसका मतलब जो फोर्स लग रहा है मैग्नेटिक फोर्स वो इसके वेट के बराबर है, इसको वेट को बैलेंस कर पा रहा है, इसी वजह से ये मिड एयर में सस्पेंडेड है। और आपको पता है आई करंट एल लेंथ के कंडक्टर में अगर फ्लो कर रहे बी मैग्नेटिक फील्ड, और तो I L B sine theta उस पर फोर्स लगता है। एम यहाँ पे गिवन है 200 hundred into ten to the power minus three, G की वैल्यू आप ले सकते हैं 9.8, सारी वैल्यू आई की भी है, लेफ्ट हैंड में भी आप करंट को रखना था। और करंट की वैल्यू है 2 एम्पियर, लेंथ है 1.5 मीटर, मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, साइन 90 है यहाँ पे गिवन है, तो ये two hundred, two into, two hundred into ten to the power minus three into nine point eight, clear. तो ये सारी वैल्यूज जब आप रखोगे तो बी इज इक्वल टू आपका आ जाएगा two hundred into ten to the power minus three into nine point eight divide by two into one point five, और जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आएगा zero point six five three three tesla. तो देखिए कितने सिंपल क्वेश्चन आते हैं बोर्ड एग्जाम में, अगर आप ध्यान से करोगे तो बड़े इजी है। I L B sine theta is equal to weight के बराबर हो गया। तो वेरी इंटरेस्टिंग आज जो हमने टॉपिक किए हैं they are very very interesting, और कुछ न्यूमेरिकल्स किए हैं जो इनके बेस पे बोर्ड एग्जाम में आए हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.